ठीक है, हमारे साथ Uttar Pradesh के उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा जी जुड़ गए हैं। दिनेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है ABP Ganga पर और आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमको वक्त देने के लिए।
बहुत आभार आपका।
दिनेश जी, शुरुआती रुझान आपके पक्ष में आ रहे हैं, तो क्या कहेंगे आप?
जी। जी जी। देखिए, अभी परिणाम आने दीजिए। इतना हम कह सकते हैं कि जैसे परिश्रम हमारे प्रधानमंत्री जी ने पूरे पाँच वर्ष किया, योगी जी ने अभी दो वर्ष में किया है और जनता तक सीधे हमारे विकास कार्य पहुंचे हैं, तो ये अतिशयोक्तिपूर्ण नहीं है कि हमें पूर्ण बहुमत की सरकार प्राप्त होगी और पहले से अधिक सीट के साथ भारतीय जनता पार्टी और उसके सहयोगी दल अपनी सरकार बनाएंगे।
लेकिन जो एक बात कही जा रही थी कि आप लगातार ये दावा करते रहे कि आप ज़्यादा सीटों पर पिछली बार से जीत कर आएंगे, अब जिस तरीके के शुरुआती रुझान आ रहे हैं उसमें गठबंधन भी आपको चुनौती देता हुआ अच्छा दिखाई पड़ रहा है, आप अभी भी कायम हैं इस बात पर?
नहीं, जाहिर सी बात है, अभी शुरुआत शुरुआती रुझान है और शुरुआती रुझान में लीड काफ़ी कम हुआ करती है।
जी। जी।
आ, किस जगह की मत पेटी खुली ये भी एक प्रश्न होता है कि किस क्षेत्र की है, जहां किसका किस पार्टी का प्रभाव है, ये देख के भी रुझान आते हैं। मैं इतना निश्चित कह सकता हूं कि चौह और भारतीय जनता पार्टी का के प्रति जो जनता का आकर्षण था वो था और पूरी तरीके से जो जनता थी वो मोदी जी को दोबारा लाने के लिए कटिबद्ध दिखाई पड़ रही थी। लोग कहते थे कि पहले मोदी जी का की लहर थी पिछले 2014 में, और मैं समझता हूं कि इस बार जिस प्रकार से लोकप्रियता और अंडरकरंट देखा है वो निश्चित रूप में एक अभूतपूर्व दृश्य रहा है चुनावों के समय, और उसका प्रतिफल जनता सीट के रूप में बदलकर जरूर देगी इस भारतीय जनता पार्टी को और उनके सहयोगी दलों को।
दिनेश जी, Uttar Pradesh में चुनाव बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। इस बार योगी भी वहां पर थे और प्रधानमंत्री मोदी के नाम पर पूरे देश में और Uttar Pradesh में भी आप वोट मांग रहे थे। आपको लगता है कि ये डबल इंजन जो है इसमें Narendra Modi के साथ साथ मुख्यमंत्री योगी को कितना योगदान देंगे? अगर पक्ष, नतीजे आपके पक्ष में जाते हैं तो इसमें ज्यादा योगदान आप किसको देंगे?
नहीं नहीं, हम लोगों ने पूरे देश का चुनाव देश के प्रधानमंत्री के लिए लड़ा है।
जी।
जाहिर सी बात है, माननीय मोदी जी का सबल नेतृत्व प्राप्त हुआ है और जितने भी अन्य प्रदेश हैं उनके लोग उनके साथ में एक पूरक बनकर सबने काम किया है।
जी।
तो ये मोदी जी और योगी जी का जो अभूतपूर्व तारतम्य है और जो अमित शाह जी का जो संगठनात्मक कौशल है वो उसने चुनाव में एक सकारात्मक दृष्टि रखी है। मेरा ये सीधे से कहना है कि जनता का जो आकर्षण भारतीय जनता पार्टी के प्रति रहा है पूरे समय इस चुनाव में 2019 के, वो काफ़ी अच्छे नतीजे देगा।
जी।
दिनेश जी, आमतौर पे माना जाता है कि कोई भी पार्टी अपना ट्रंप कार्ड आखिरी तक बचा के रखती है और उसको तब निकालती है, लेकिन हर चुनाव, चाहे वो कारपोरेटर का चुनाव हो, चाहे वो लोकसभा चुनाव हो, अब तो Uttar Pradesh में आपकी बड़ी प्रचंड बहुमत से बनी हुई सरकार है, ले देकर आपके पास मोदी मोदी, हर सवाल का जवाब मोदी, तो बाकी जो आपका पूरा प्रशासन है, इतना बड़ा काडर है, जो इतना बड़ा तंत्र है, वो फिर आपको नहीं लगता है कि ये उसके ऊपर एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है अगर हर चीज मोदी को ही करनी है तो?
नहीं, देखिए, जो कारपोरेशन के चुनाव होते हैं वो स्थानीय मुद्दे पर और स्थानीय सरकार के द्वारा किए गए कार्यों के आधार पर होते हैं।
जी।
प्रदेश के मुद्दे भी कुछ अलग होते हैं, लेकिन प्रदेश में भी लोग देखते हैं कि जो प्रदेश की सरकार है उसका केंद्र की सरकार से कितना सामंजस्य होगा और निश्चित रूप में उसका लाभ भी मिलता है कि लोग चाहते हैं कि डबल इंजन की सरकार हो और प्रदेश और केंद्र दोनों में सरकार हो, और वो इसी प्रकार से वो चाहते हैं कि स्थानीय जो सरकार कॉरपोरेशन की बने वो भी उसका सामंजस्य प्रदेश सरकार से अच्छा हो। यानी विकास तब सीधे गति से, तेज गति से आता है जब सरकारों का तारतम्य, सरकारों का आपसी सामंजस्य अच्छा होता है। और मैं यही चीज़ बार बार कह रहा हूँ कि Uttar Pradesh की सरकार ने विगत दो वर्षों में जितना अधिक काम किया है, जो माननीय अखिलेश जी की पाँच साल की सरकार थी उतना उसने काम नहीं किया होगा जितना योगी जी की सरकार ने केवल दो वर्ष के अंदर करके दिखाया है।
जी।
तो इसका सीधा लाभ केंद्र सरकार की सहायता से किए गए कार्यों का सीधा लाभ जनता पर पड़ा है।
जी।
और आज आप किसी भी गांव में जाएंगे तो वहां पर केंद्र सरकार की योजनाओं का लाभार्थी वहां पर मिलेंगे आपको।
जी। जी।
आपको जगह जगह मिलेंगे कि वो लोग जिनको मकान मिला है प्रधानमंत्री आवास के अंतर्गत, जहां पर वो लोग मिलेंगे जहां बिजली का कनेक्शन और शौचालय का निर्माण के साथ साथ जिनको जनधन खाते का, जिनको ऋण माफी का लाभ मिला है।
जी।
तो मैं कहूँगा कि ये एक अलग प्रकार का चुनाव था जिसमें प्रधानमंत्री का ये नारा कि सबका साथ सबका विकास ने पूरी तरीके से काम किया है और जाति के बंधन और संप्रदाय के बंधन इसमें टूटेंगे।
दिनेश जी, आप एक तरफ कह रहे हैं कि जाति के बंधन और संप्रदाय के बंधन टूटे हैं, लेकिन अगर चुनाव में हम देखें तो जाति समीकरणों के हिसाब से ही आपने न सिर्फ अपने कैंडिडेट उतारे बल्कि पूरे समय पर धर्म भी फ्रंट सीट पर रहा प्रचार में। तो ये अगर जीत होती है तो ये विकास की होगी या समीकरणों की होगी, या एक तरीके से जो आपके ऊपर आरोप अक्सर विपक्षी दल लगाते हैं आपके सांप्रदायिक एजेंडे की?
नहीं, आ, मैं मैं इस बात से आपके सहमत आ, मैं मैं मैं
जी।
मैं इस बात से सहमत नहीं हूं कि BJP ने जाति का कार्ड खेला है।
जी। जी।
हमने हमेशा एक नारा दिया, सबका साथ सबका विकास।
जी।
और दूसरी चीज़ हमारी ये थी कि हमने मोदी जी और विकास के नाम पर चुनाव लड़ा है। लेकिन एक चीज़ आश्चर्य हुआ मुझे जानकर कि विपक्ष जो पहले चुनाव लड़ता था कि बिजली नहीं आई इसी पे चुनाव हो जाता था, प्याज का दाम, दाल का दाम महंगा होगा इसी पे चुनाव हो जाता था, गेहूं और धान का क्रय नहीं हो रहा है, किसान परेशान है, इसी पर चुनाव हो जाता था, और मिट्टी का तेल नहीं मिला और पता चला सड़क नहीं बनी, शौचालय नहीं बने, इसी पर चुनाव हो जाता था।
जी।
इस बार जो हमारी तरफ से यानी भारतीय जनता पार्टी और उसके सहयोगियों की तरफ से इन विकास कार्यों के जिक्र किया जाता था और विपक्ष जो है कभी मोदी जी को के बारे में अपशब्दों का प्रयोग, कभी उनको चाय वाला, कभी उनके बारे में हत्यारा, कभी नीच या कभी अन्य संबोधनों के साथ में अल्पसंख्यकों से अपील करता दिखता था, कभी कभी जात के आधार पर अपील करता दिखता था। ये एक बांटने की जो उनकी पुरानी रणनीति थी वो इस बार के चुनाव में मैं समझता हूँ पूरी तरीके से फेल होगी।
दिनेश जी, आपने विपक्ष का तो नाम लिया, लेकिन अगर पूरे चुनाव को देखें तो आपके यहाँ से तो आपके मुख्यमंत्री पर भी प्रतिबंध लगा, भाषाई मर्यादा तो आप पर भी, आप चुनाव अभी जीतते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, अभी रुझान आपके पक्ष में जा रहे हैं, खैर अभी पूर्णतया नतीजे आने हैं, लेकिन जो भाषाई गरिमा थी, जो राजनीतिक मर्यादाएं थी, उसका उल्लंघन तो आपकी तरफ से भी बार बार हुआ। अब चुनाव संपन्न हो रहा है तो आपको लगता है कि इसके बाद इस जो खाई जो बन गई थी चुनाव के दौरान उसकी भरपाई करने में आप कामयाब रहेंगे?
नहीं, देखिए, मैं समझता हूँ कि किसी भी किसी भी नेता के प्रति अपशब्दों का प्रयोग हमारे किसी भी नेता के द्वारा नहीं किया गया है और अगर कहीं शब्दों की मर्यादा किसी ने तोड़ी होगी तो हमारे उच्च वर्ग ने आ, उसको निश्चित रूप में हिदायत भी दी होगी। आ, लेकिन मेरा मानना है कि हमारे वहाँ पे आ, शब्द का संयम और अनुशासन ये प्रमुखता रहता है और हमारे हर पार्टी के नेता और कार्यकर्ता को उसको मानना होता है।
दिनेश जी देखिए, आप तो शिक्षक हैं, काफी सौम्य व्यक्ति हैं।
आपका मैं आभार व्यक्त करूंगा क्योंकि मुझे
जी नहीं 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 बस मैं आखिरी सवाल आपसे पूछ रहा हूँ, आप तो शिक्षक शिक्षक हैं और सौम्य व्यक्ति हैं, तो आपकी तरफ से तो इस तरीके की बयानबाजी नहीं हो, लेकिन जो आप शीर्ष स्तर की बात कर रहे हैं, अली बजरंग बली, इस तरीके की चीजें, आप अभी चुनाव जीत रहे हैं, चुनाव जीतने के बाद सारी चीजें माफ हो जाती हैं, माना जाता है कि जीत के बहाव में सारी चीजें एक तरफ बह गई, लेकिन जो खाई बनी थी, अगर सत्ता में चूंकि Uttar Pradesh की आप हैं और केंद्र में फिर आप बनते दिखाई पड़ रहे हैं, तो उसको दूर करने के लिए क्या करेंगे आप?
नहीं, मैं मैं समझता हूं उसको आपने जिस बयान का उल्लेख किया है, मैं समझता हूं आपने जिस बयान का उल्लेख किया उसे गलत संदर्भों में लिया गया और क्रिया की प्रतिक्रिया के रूप में अगर कुछ शब्दों को कहा गया तो वो तोड़ मरोड़ कर भी उसका उल्लेख हुआ है।
जी। जी। जी।
मैं समझता हूं कि शब्द का संयम ये भारतीय जनता पार्टी की पहचान है और इसका भविष्य में भी भारतीय जनता पार्टी जैसे भूत में ख्याल रखती आई है, भविष्य में भी इसका ख्याल वो हमेशा रखती रखेगी, ऐसा मुझे विश्वास है।
बहुत बहुत धन्यवाद दिनेश जी हमसे जुड़ने के लिए। कम से कम आपने जो कहा कि चुनाव के बाद इन चीज़ों का ध्यान रखा जाएगा और ये खाई दूर करने की कोशिश की जाएगी।
आपका आभार।
बहुत बहुत धन्यवाद ABP Ganga से जुड़ने के लिए।